अंग्रेजी सरकार के अंधीन जुल्मों के विरोत में उपचे अडिक्ट संकल्प के फलसुरू बहुत से शहीदों ने स्वतंत्रुता की बलिदेवी को अपने खून से सीचा था और जेलों में यातनाय सही थी प्रांड दिये थी जतिन साथ मुगर्जी बंगाल के क्रांटिकारी आंदोलन के प्रमुक नेता थे उनकी अद्वुत सहस पून गतिविध्यों के कारण उन्हें बागा जतिन कहा जाता था अंग्रेजी सरकार के विरोथ में सशस्त्र क्रांटि का आयचन करने के लिए वो देशों से हद्यार मंगाने के सिलसले में नौ सितंबर 1915 को उडिसा में बाला सोर के पास कापटी पोड़ा की एकांथ जगा पर जर्मनी से आने वाले शस्त्र भंडार को लेने के लिए पहुँचे परन्तु पुलिस को पता चल गया और वो मारे गए बंगाल के ख्रांतिकारी शचिंद्रनाथ सान्याल ने ख्रांतिकारी दल का फिर से संगठन दिया इससे पहले उन्हें विपलव की योजना बनाने के जुर्म में काले पानी के सजा हुई थी आम माफी दिये जाने पर उन्हें 20 फरवरी 1920 को छोड़ दिया गया शचिंद्रनाथ सान्याल ने उत्तर भारत ने अपना संगठन खेलाना शुरू किया योगेश चाचाजी उनके साथ थी इस संगठन का नाम था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एससीएशन उन्होंने कोई 23 नगरों में इसकी शाक्थाएं स्थाबिकी ली इस संगठन के सिलसिले में पंडित राम प्रसाद विसमिल उनके संपर्ख में आइखे Br उनकी जब बुरी थी शचिंद्रनाज सान्याल के संपर्ग में आथा राम प्रसाद बिस्मिल अपने प्रांतिकारे दल में उन्हीं लोगों को शामिल कर दे थी जो उनकी कठन परीक्षा में सफ़ोगी चंद्रशेखराजाद और अश्वाफ उल्डा ऐसे ही सफल गठी थी ज वो एक अच्छे शायर गुठी सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में थी इस तरह के राश्ट्रेगीत के रश्नकार राम प्रसाद बिस्मिल थी इस गीत को गाते हुए कितने ही नौजवान स्वतंत्रता की बलिदेवी पर चड़ गए थी अश्वाक उल्ला शाह जहापुर के रहने वाले थी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल के सत्संग ने उनकी क्रांतिकारी भावनाओं को बढ़ावा दिया अश्वाक उल्ला भी राश्ट्रिय भावनाओं से उत्तोत प्रविताएं लिखा कर दे थी कुछ आर्जू नहीं है है आर्जू दिये रख दे कोई जरा सी हां के बतन वपन वे हैं क्रांतिकारी दन यानि हिंदोस्तानी रिपब्लिकन एसोसियेशन के एक अन्य महत्रपूर्ण सदस्य बने थे चंद्रशेहर आजार मध्यप्रदेश की एक छोटी सी रियासत अली रा दस बारा वर्ष की उम्र में वो संस्कृत पढ़ने पाशी गए वो राष्ट्रिय आंदोलन का युख्था सभी और राष्ट्रिय अतार्शन में दूदे लोग अंग्रेजी शासन के विरोद में जलूस निकाल बिले एक दिन राष्ट्रिय आंदोलन के कारेकरताओं ने ज सिपाही को मारा और भाग निकला किन्तु बाद में पकड़े जाने पर चंद्रशेखर आजाद को अदालत में पेश किया गया उस समय मैजिस्ट्रेट और किशोर चंद्रशेखर के पीच हुआ संपाद भारतिय स्वतनपता संग्राम के इतिहास में स्वहनाक्षरों से जेल खाना बस तभी से किशोर चंद्रशेखर के साथ आजाद नाम जुड़ गया उन्हें तब 15 बैंतों की सजा हुई थी हर बैंत की मार पर उन्होंने कहा था बंदे मात्रम भारत माता की जै राजेंद्रनात लाहडी वो थे तो बंगाल के पर बच्पन से ही बनारस आकर रहने लगे थे और बनारस के क्रांति का रिदल के मुख्य संगठक थे राश्ट्री आंदोलन में सक्रिये कारे करने वाले लाहडी पर बिस्मिल को बड़ा भरोसा था और शचींद्रनात बक्षी भी बंगाली थे पर बनारस में रहते थे वो शुरू से ही स्वतंत्रता के लिए क्रांति कारी कारियों में जुटे हुए थे इसी लिए उन्हें हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसियेशन का सदस्य बनाया गया था उन्हें जहांसी में संगठन चलाने के लिए भेजा गया था काकोरी योजना के लिए बिस्मिल ने उन्हें खास तोर पर बुलाया था नौ अगस्त 1925 को सहरनपूर लखनव पैसंजर ट्रेन जब काकोरी के पास पहुंची तो ट्रेन रोक कर क्रांतिकारियों ने सरकारी खजाना लूट लिया और लखनव चले गए उनकी धर पकड़ में चंद्रशेखर आजाद को छोड़कर बाकी सभी लोग पकड़े बात मे ने राजिंद्रनाद तहरी रामप्रसाद बिस्मिल रौशन सेंग और अश्वाक उल्ला को खासी हुए शचिंद्रनाद बक्षी मुकुंदिलाल केशव तथा मनमत नाद गुप्त को जेल की सजा भी भगत सिंग को भारतिये स्वतन्तुता क्रांति की धारा के लिए मोड अधर कहा गया है उन्होंने समय और समाज को देखते हुए क्रांतिकारियों को धार्मिक भावनाओं से उपर उठाकर समाजवात की और मुरा था लाला लाचपत्राई की हत्या का बदला लेने के लिए पंधा दिसंबर 1928 को प्रांतिकारे दल में अंग्रेज अफसर सैंडर्स की हत्या कर दी इसमें शामिल हुए भगत सिंग्ग, चन्तुनेकराजाद और शिवराम राजकुई अंग्रेज अफसर सैंडर्स की हत्या के बाद ये लोग लाहॉर से वेश बदल कर भाग निकले दुर्गा भावी के साथ उनके बच्चे को गोद में लेकर धगत सिंग चले राजगुरू उनके अरदली बने थी और चंदरशेकराजाद एक पंडे के वेश में तीर्थ यात् प्रांतिकारी दल ने दिल्ली में असेंबली में बंभ भिखने की योजना बनाई इसके लिए भगक सिंग को भीजने का फैसला किया किन्तु राजगुरू और सुक्तेव दोनुं ही चाहते थे कि उन्हें भीजा जाए प्रांतिकारी सुक्तेव लुध्याना के रहने वाले कॉलिश में पढ़ते हुए उनका छुकाव क्रांति की उठ हो गया था फिर वो भगत सिंग के संपर्ख में इनके हाथ में इनका नाम गुदा हुआ था क्रांतिकारी होने का किसी को पता ना लगे इसलिए एक दिन सुक्देव ने मुम्बत्ति जला कर उस गुदेवे भाग को बड़े साहस से जला दिया साथ ही क्रांतिकारी उनके इस साहस को देखकर चकित रह गया थी दिल्ली में असेंबली में बम खेखने का काम अंत में भगत सिंग और पठुकेश्वरदत्थ को सौपा गया था पठुकेश्वरदत्थ सन 1924 में भगत सिंग के संपर्ख में आ आज एप्रिल 1929 को असेंबली में बम खेखने के सार देश को पहली बार इनकलाब जिन्दाबाद का नारा दिया भगत सिंग और पठुकेश्वरदत्थ में भागने की बजाए गिरफतारी थी सर्दार भुगत सिंग ने अपने बयान में कहा था क्रांती कारी डाल का उदेश मजदूरों और किसानों को उनका हाक दिलाना है ताकि हम एक वर्ग हीन समाज की स्थापना कर सकें बाद में भगत सिंग राजगुरू सुपदेव को हासी दी गई स्वतंत्रता की बलिदेवी पर छूल कर हमारे ये भाई अपनी यादें छोड़ है उधर चटगाओं में सूर्य सेन क्रांती के क्षेत्र में उतरने से पहले एक स्कूल में लोकप्रिय अध्या पकते सभी लोग उन्हें आधर से मास्टर दा किते थे राष्ट्रिय भावना ने सूर्य सेन को क्रांतिकारे बना दिया और नौकणी छोड़कर वो स्वतंत्ता संग्राम में खूट पढ़े थे सूर्य सेन के नेकृत्व में इंडियन रिपब्लिकन आर्मी नामक एक नया क्रांतिकारी सैनिक संगठन तयार किया गया था इसमें 500 से अधिक युवक्ति हो चुके थे संगठन का उद्देश था, संगठन, साहस और बलिदान सूर्य से इंडियन रिपब्लिकन आर्मी तैयार दिने पर चटगाउं स्थित प्रिटिश शस्त्रगार लूटने की योजना बनाए 18 एप्रल 1930 को उन्होंने राथ कोने 10 बचे आक्रमन का आदेश दिया अलग-अलग गलों को अलग-अलग काम सौपे गए इस अचानक आक्रमन से ब्रिटिश शासन थर्रा उठा था जलालाबाद की पहाड़ी पर क्रांतिकारियों और ब्रिटिश सेनिकों के पीच जंग कर युद्ध हुआ एक और शक दिशाली ब्रिटिश सेना थी, दूसरी और 20 साल से भी कम उम्र के नौजवान क्रांतिकारी आखिर क्रांतिकारी दल की खार थी, बीस नौचवान मारे गए, बहुत से गिरफतार भी थे, किन्तु सूरे सेन और कुछ अन्य क्रांतिकारी नहीं पपरे जा सकी सन 1930 में स्वतंत्रता क्रांति व्यापक रूप से फैल गई थी, जिसमें कलकत्ता में बिनोय बोस, बादल गुपता और दिनेश कुपता ने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ क्रांतिकी योशना बनाई, ये बी-बी-डी गुरुप के नाम से जाने जाते थे इन्होंने कारागारों के मुख्य अधिक्षक कर्नल सिंप्सन को आज दिसमबर 1930 को कलकत्ता की राइटर्स बिल्डिंग में गोली मार दी उधर 27 फरवरी 1931 की बात है, दिन के 10 बजे थे चंदर शेकर आज़ाद इलहबाद में चौक कट्रा की तरफ से जा रही थे उनके साथ सुकदेवराज भी था चंदर शेकर आज़ाद ने अचानक वीर भद्र तिवारी को देखा तो चौक उठे वीर भद्र तिवारी काकोरी शडियंत्र में गिरफ्तार हुआ था इतने में पुलिस अफसर बिसेसर सिंग और डाल चंद खुफिया पुलिस के सुप्रिंटेंडेंट नौच बावर को लेकर पार्क में पहुच गया दोनों तरफ से गोलियां चलने लगी थी सुप्देवराज मौकापा कर भाग निकला अब एक तरफ चंदर शेखर आजाद अकेले और दूसरे तरफ तीन दोग मुकाबले में रह गए थी नौच बावर के हाथ में आजाद की गोली लगी और पिस्तॉल छूटकर गिर पड़ी परंतु प्रिसेसर सिंग लगादार गोली चला रहा थी आजाद की एक गोली उसके जबड़े पर लगी और वो खायल हो गया परंतु आजाद बैर में गोली लगने से खायल हो गए और उनकी गोलियां भी खत्म हो रही थी आखर एक गोली बचने पर उसे उन्होंने अपने आप को मार दे और सदा के लिए सो गए चंदर शेकर आजाद उकरांतिकारियों के आदर्श निता थे उन्होंने अपने साथियों में ऐसी लोकप्रियता हासिल की थी कि वो आजाद के एक इशारे पर प्रांड देने को तयार रहते थी उधर सूरे सेन के दल की एक सक्रिय कारे करता थी कल्पना दत्थ चटगाउं शस्त्रगार कांड के दिनों में ही वो चटगाउं आई थी और क्रांतिकारी मनुरंजन राए के घड़ धेरी थी उन्होंने चटगाउं साइंस कॉलेज में दाखला ले लिया था वो पढ़ाई के साथ साथ ब्रिटिश शासन के खिलाफ क्रांतिकारी योजनाओं पर कारे करते थी ब्रिटिश पुलिस को सूरे सेन कलपना दत आधी की बहुत तलाश थी पर वो हाथ नहीं आते थी चट्टाओं के पास गोईराला गाउं के एक जमिदार को पुलिस ने 10,000 रुप्यों का प्रलोहन दिया कि वो सूरे सेन और उनके साथियों को पकड़वा दे थी वो जमिदार सूरे सेन से परिचित था 16 फरवरी 1933 की राद सूरे सेन अपने साथियों के साथ उस जमिदार के निमंतरन पर पहुंचे उनके साथ कलपना दत विथी अभी पुलिस ने जमिदार का घर घेरना शुरू ही किया था कि सूरे सेन को पता चल गया दोनों और से गोलियां चलने लगी सूरे सेन पकड़े की किन्तु कलपना दत और कुछ अन्य साथ ही पकड़े नहीं जा सकी परंतु 19 मई 1933 को कलपना दत और उनके साथ ही सागर तठ पर बसे गाहिरा नामक छोटे से गाउं से गिरफतार कर लिए गए बात में पुरुशों को तो फांसी दे दी गई किन्तु कलपना दत को आजीवन कारावास की सजा मिली उधर सूरे सेन पर मुकदमा चला उन्हें फांसी की सजा दी गई 12 जन्वरी 1934 को जब आधी रात के समय उन्हें फांसी के लिए ले जा रहे थे तो सूरे सेन ने बड़ी जोर से बंदे मातरम का घोश किया जेल के सारे कैवी जाग उठे वो समझ गए कि सूरे सेन को फांसी के लिए ले जा रहे हैं उत्तर में जेल के सारे कैदियों ने बंदे मातरम कहा सूरे सेन ने फिर बंदे मातरम कहा फिर वही उत्तर जेलर इससे चड़ गया उसने सूरे सेन के सिर पर तंडा मारा पर ना सूरे सेन चुपवे और ना जेल के कैदियों तंडों की मार पढ़ती रही हांसी के तखते पर पहुँशने से पहले ही सूर्य सेन का प्राणान फोगया। जेल अधिकारियों ने अपनी गलती छिपाने के लिए उनके मृत शरीर को फासी पर लटका कर गानूनी कारवाई पूरे कर दे। तो उन यातनाओं के सामने छुके नहीं। अनेक स्वतंतता सेनानियों को उस समय अंद्रमान की सेल्यूलर जेल में बंदी बनाकर रखा गया था। काले पानी की सजा का घिनोना संबोधन उन्हीं दिनों प्रचलित हुआ था। क्यूंकि सेल्यूलर जेल में बंद कैदियों की हालत नरक से भी बत्तर थी। विनायक दामोदर सावर करने सेल्यूलर जेल में स्वतंतता सेनानियों के साथ कोई वैवार का बड़ा ही रुमांचक और तिर्दय विदारक विवरण प्रस्तु दिया। सेल्यूलर जेल का जेलर मिस्टर बारी इन लोगों को राज नहीं ते कैदि नहीं मानता था। अगर कोई इन लोगों को राज कैदि कहता तो वह आप एसे बाहर हो जाता। वो जीख कर बुछता। आओ। खाओं राज कैदि हा। वो तुम्हारे माफित मामूली कैदि हा। देखते नहीं। इन पर भदमाज कैदियों का जी लिखा। कैदियों को कुलू पेहना पड़ता था। उन सिर्फ खोड़ी देर के लिए रोटी खाने के लिए खोला जाता। पानी देने वाला इतना कम पानी देता था कि पीने के लिए भी पूरा नहीं पड़ता था। अगर किसी चमादार से शिकायत करते के पानी कम मिलता है तो वो कहता तो कटोरी का हमारी तुम तो 3 कटोरी पानी पी गेया क्या तुम्हारे बाप के हां से आएगा। नहाने का तो सवाल ही नहीं था। खाने का भी यही हाल था, खाना देकर कोछरी बंद कर दी जाती, कैदी ने खाया या नहीं, इसकी कोई परवान नहीं करता, बस जोर से यही आवाज लगाई जाती, पको मत, शाम का तेल पूरा निकाल देना, नहीं तो पीटे जाओगे, और दुस्दा मिलेगी सोवालाद, ऐसे में कई लोग मुँ में कौर रखते और कोलू चलाते, सौ में एकाधी ऐसे होते, जो दिन भर में तीस पॉंट देल निकाल पाते थे, जो लोग देल नहीं निकाल पाते, उन पर जमादार, नंबरदार, तंडे बरसाते, लाद, घूसा और जूते मारते, उस समय किसी की बीमारी वगएरा की भी परवा नहीं की जाती, सेलिलर जेल में राशनेतिक गैदियों पर होने वाले जुल्मों की चरम सीमा ये थी, कि सवेरे, दो बहर और शाम के सिवा कोई शोचाला भी नहीं जा सकता था, अगर चला गया, तो हद कड़ी बन पाकर, आज धंते खड़े रहने के सजा दी जाती, स्वतंत्रता सेनानियों के साथ जेल की लंबी-लंबी सजाएं भोगने वाले पंडित जवाहलाल नहरों के अनुभव भी बड़े रोमांचक और देशत भरे रहे हैं, उन्होंने लिखा है, देहरादुन जेल की उस छोटी सी कोठरी में मुझे ऐसे लगने लगा, जैसे में उसी का एक हिस्सा हूँ, वहां कितने ही तताईये और बर्रों के छते थे, और कितनी ही छिपकलियों ने शेहतीर के पीछे अपना घर बना लिया था, खटमलों और मच्छरों मख्यों से मेरी लड़ाई बरावर रहती थी, जब कभी बिजली जोरों से कड़का करती, तो बिच्छों के जुन्ड अधिक हो जाते हैं, तीन-चार साप भी वहां रहते थे, पर मैं उनसे नहीं डरा, हाँ, कनखजूरों से मुझे बहुत नफरत और डर लगता, काकोरी कान के कैदी जब जेलों में ले जाए गए, तो उनके साथ भी साधारन कैदियों जैसा वहवार हुआ, इस पर उन कैदियों ने अपने मांग मनवाने के लिए अन्शन शुरू कर दिया, लाहुर जेल में भगत सिंग और बटुकेश्वर दत ने राजनेतिक कैदियों के विशेश वहवार की मांग की और अन्शन शुरू किया, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने एक न सुनी, उल्टे अन्शन करने वालों के साथ जबर्दस्ती शुरू हुई, एक अन्शन कारी के लिए साथ आच आदमी बुलाए जाती, एक आदमी उसके सिर पर, दूसरा उसकी चाती पर बैट जाता, और बाकी उसके हाथ पैर पकड़ लेते, फिर रबर की लंबी नालियों के जरिये, उनकी नाक के रास्ते पेट तक दूद पहुँचाया जाता, इस अत्याचार के कारण 13 जुलाई 1927 को लाहॉर जेल के कैदियों ने अन्शन शुरू कर दिया, इनमें यतिंद्रुदास पे थे, दत की हालत पहले से ही खराब थी, अन्शन के कारण और भी ज्यादा खराब होने लगी, लोगों को यतिंद्रुदास के बारे में चिंता हो होने लगी और सभी और चर्चा फेल गई, जवाहलाल नहरु ने जेल में जाकर अन्शन करने वालों से मुलाकात की, उन्हों ने देखा कि ये अन्शन अपने लिए नहीं, बलके तमाम दूसरे कैदियों पर हो रहे जुल्मों के खिला गया है, नहरु जुने अखबारों मे बयान दिया, यतिंद्र की हालत बहुत खराब होई है, बहुत कमदोर हो गए है, उन्हों तरवट लेत की ताकत नहीं है, वो भूँत धीरे धीरे बोलते हैं, मालुम होता है वो अपने प्राणों की बाजी लगा कर लड़ाई में शामिल है, धीरे धीरे यतिंद्र दास मृ बता जा रहा था, आखिर 13 सितंबर 1929 की दुपहर यतिंद्र दास ने सामराज जवाद के विरुद्ध त्रे सर्च दिन तक लड़ते हुए अपना बलिदान दे दिया, लेकिन ऐसे कई शहीद हुए हैं, जिन्होंने अपने हून से स्वतंत्रता की बलिदेवी को सीचा था, फतेगर सेंट्रल जेल में मनींद्रनात बेनरजी ने भी सामराज जवाद के अत्याचारों के विरुद्ध कई लोगों के साथ अंशन गिया था, मनींद्रनात की हालत बिगड़ती चली हैं, परन्तु प्रिटिश शासन तस से मस नहीं गवा, किन्तु स्वतंतता सेनानियों की शहादत उसे कमजोर तो बना रही थी, आखरेट 20 जून 1935 को मनींद्रनात मगर्ची 66 दिन की भूखरताल के बाद अत्यन करून अवस्था में शहीत हो गए, एहमद नगर जेल में मौलाना अबुल कलाम आजाद, जवाहलालनेहु, सर्दार पठेल, आसफली, गोविंद वल्लब बंद, पट्टा भी सीता रमया, आचारे खुपलानी आद, कई बड़े नेता बंदी बनातर रखे गए थी, बंबई से आये जेलों की इंस्पेक्चर जनर्नल ने उन्हें बताया कि वो न तो अपने विश्थिदारों को चिठ्षियां लिख सकते ही, ना ही उनकी चिठ्षियां मिलेंगी, अख़बार भी नहीं मिलेंगी, ये हुक्म बहुत सक्त है जिसका पालन करना ही होगा, इस तरह ये सब बाहर की दुनिया से बिल्कुल कट चुके थे, परन्तु चन्म भूमी को अंग्रेजों के कबजे से मुक्त कराने के लिए अडिक संकल्प, श झालन करने के लिए से बिल्कुल को अंग्रेजों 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 को अंग्रेज